Hello everyone, welcome to our math class. और आज की हमारी क्लास है क्लास सिक्स के लिए और चैप्टर का नाम पूर्ण संख्या है। और जो टॉपिक आज हम कवर करेंगे इसमें वो है प्रगुणों की सहायता से मान ज्ञात करना। हमें कुछ सवाल दे रखे होंगे संख्याओं के, गुणा के और जोड़ के और दोनों के मिक्सचर भी, और हमें क्या करना है, प्रगुण लगा के उनका मान ज्ञात करना है। ठीक, प्रगुण क्या होते हैं उसके लिए हमारी दो सेपरेट वीडियो हैं, अलग से वीडियो बनी हुई है इस पूरे प्रगुण के लिए ही, संख्याओं पर आधारित प्रगुण होते हैं। उसके लिए दो सेपरेट वीडियो हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, अदर वीडियोस के नाम से हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट है, उसमें वो वीडियो मिल जाएंगी। आप पहले वो प्रगुण देख लीजिए, तो उसके बाद ये सवाल आपको अच्छी तरह समझ में आएंगे। हालांकि मैं यहाँ पर आपको प्रगुण लगा लगा के सवाल में अच्छी तरह से बताऊँगा कौन सा प्रगुण कहाँ यूज कैसे हो रहा है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है चार गुणा दो हज़ार आठ सौ चौंतीस गुणा पच्चीस। तो हमें इसका मान ज्ञात करना है। तो आप क्या करेंगे, मान ज्ञात करने के लिए सिंपल एक गुणा का सवाल है। हम क्या करेंगे, पहले इसकी इसमें गुणा करेंगे, फिर इसकी इसमें गुणा करेंगे, उत्तर आ जाएगा। पर क्या करेंगे, वो बहुत लेंथी हो जाएगा, क्योंकि पहले इसकी इसमें गुणा करेंगे, ये गहरी गुणा है, फिर इसकी इसमें दोहरी गुणा है, तो वो काफ़ी बड़ा हो जाएगा। हमें क्या करना है, प्रगुणों की सहायता से सवाल को आसानी से हल करना है। तो देखिए कैसे करेंगे। हम सबसे पहले गुणा ऐसी संख्या की करते हैं जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जीरोस बन जाए। तो जब हम चार की पच्चीस में गुणा करेंगे तो हमें पता है कि पच्चीस का पहाड़ा अगर याद हो, पच्चीस चौका सौ होते हैं, तो दो जीरोस बन जाएंगी। तो हम क्या करेंगे, चार को और पच्चीस को हम एक साथ लिखेंगे। ठीक है, तो सवाल पर गौर कीजिएगा, पहले मैं सवाल उतार लेता हूँ। अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों को एक साथ लिखूंगा। अब ये मैं कौन से प्रगुण का यूज करके एक साथ लिख सकता हूँ वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं इन दोनों को एक साथ लिख दूँ, गुणा दो हज़ार आठ सौ चौंतीस, और ये प्रगुण लगाया है kramvinimay. यहाँ पर kramvinimay प्रगुण कौन सा होता है वो भी मैं बता देता हूँ आपको कि मैंने पच्चीस को वहाँ से उठाकर यहाँ कैसे लिख दिया। kramvinimay प्रगुण होता है कि दो संख्याओं की अगर गुणा हो रही है तो हम उनका क्रम बदल के भी गुणा करेंगे तो भी उत्तर सेम आता है, यानी कि ए गुणा बी बराबर बी गुणा ए। तो ऐसे ही चार और पच्चीस की ऐसे गुणा कर लो या पच्चीस को इधर उठा के रख दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। इन दोनों की गुणा से इन दोनों का क्रम बदला है हमने, हमने इसे इधर लिख दिया, इसे इधर लिख दिया, यानी कि इन दोनों का हमने क्रम बदल दिया है। तो गुणा में जोड़ में क्रम बदलने पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसे kramvinimay प्रगुण कहते हैं। अब हम इन दोनों की गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा सौ गुणा दो हज़ार आठ सौ चौंतीस। अब जब किसी संख्या में सौ की हज़ार की गुणा हो रही होती है तो गुणा करने की जरूरत नहीं पड़ती, केवल उसमें जितनी जीरो लग रही हैं उतना हम उसमें लगा देते हैं।
ये हमारा इसका उत्तर है। तो अगर हमने प्रगुण का यूज किया तो देखिए सवाल दो लाइन में हल, हल हो गया और हमें किसी की भी गुणा करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ना एकहरी ना दोहरी। यही इन प्रगुणों का फ़ायदा होता है। ठीक है, दूसरा सवाल समझते हैं। पाँच गुणा छः सौ अट्ठावन गुणा अस्सी, तो इसमें अगर हम इसे सीधे तरीके से हल करेंगे तो इसमें इसकी गुणा करेंगे फिर उसमें अस्सी की, पर हम क्या करेंगे, प्रगुण का यूज करेंगे तो इन दोनों का हम स्थान बदल देंगे। कैसे, अस्सी को हम लिख देंगे यहाँ पर और छः सौ अट्ठावन को इधर। तो हमने यहाँ भी कौन सा प्रगुण यूज किया है, गुणन का kramvinimay प्रगुण। यहाँ भी गुणन का यूज किया है, वो मैंने लिखा नहीं है, गुणन का kramvinimay प्रगुण, यानी कि गुणा में हमने संख्याओं के स्थानों को बदल दिया है। तो अब इन दोनों की गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा चार सौ गुणा छः सौ अट्ठावन। अभी तक हमें किसी की ज़्यादा गुणा करने की जरूरत नहीं पड़ी है, आठ पंजे चालीस होते हैं और जीरो के जीरो उतार दी, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जीरो बनाने की कोशिश होती है तो इसमें तो पहले से जीरो दे रखी है और बाकी एक जीरो और आ गई। अब हमें इसकी इसमें गुणा करनी है तो वो भी कोई गुणा करने की जरूरत नहीं है, केवल दो जीरो लगा दो और चार की गुणा कर दो इसमें, चार अट्ठे बत्तीस हासिल का तीन, चार पंजे बीस और तीन तेईस हासिल का दो, चार छक्की चौबीस पच्चीस छब्बीस, उत्तर आ गया दो लाख तिरसठ हज़ार दो सौ। तो हमें कोई गुणा करने की ज़रूरत पड़ी नहीं पड़ी, केवल एक चार की गुणा करने की ज़रूरत पड़ी, वो भी हमने सीधे सीधे कर ली। ठीक है, आगे अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर थ्री, पच्चीस गुणा चार हज़ार आठ सौ सैंतीस गुणा चालीस, इसको हल करना है। तो इसमें भी वही kramvinimay प्रगुण यूज होगा, इसको इधर लिख देंगे, इसको इधर लिख देंगे, तो इन दोनों की गुणा करके ज़्यादा से ज़्यादा जीरो बनेंगे। कितनी जीरो बन जाएंगी, एक जीरो तो पहले दे रखी है और पच्चीस चौका होते हैं सौ, सौ में दो जीरो यानी कि तीन जीरोस बन जाएंगी हमारी। तो हम इस तरीके से ही करेंगे, इसमें पच्चीस गुणा चालीस गुणा चार हज़ार आठ सौ सैंतीस, जो प्रगुण यूज हुआ है वो यहाँ ब्रैकेट में लिख देंगे, गुणन का kramvinimay प्रगुण, गुणा कर देंगे इसकी पच्चीस की इसमें, तो यह आ जाएगा एक हज़ार गुणा चार हज़ार आठ सौ सैंतीस। अब हमें इसकी गुणा करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि एक हज़ार सौ दस हज़ार जब भी किसी गुणा करनी होती है तो उसमें जितनी जीरो लग रही होती हैं, तीन जीरोज हैं तो तीन इसके आगे लगा देते हैं। इतनी बड़ी गुणा कितनी सिंपल तरीके से हो गई, लेकिन हमको ये दिमाग खुद लगाना है कि किसकी किसकी गुणा करके ज़्यादा से ज़्यादा जीरोस बन सकती हैं, वो आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर तीन सवाल थे गुणन के kramvinimay प्रगुण के। अब ये vitran niyam से हमें करने हैं। vitran niyam क्या होता है वो मैं पहले आपको बता देता हूँ। ए गुणा बी प्लस सी है तो ये क्या हो जाता है, ए की बी में गुणा प्लस ए की सी में गुणा। इसी तरह से ये माइनस के लिए भी होता है, ए गुणा बी माइनस सी है, ए की गुणा बी में माइनस ए की गुणा सी में। तो ये सवाल है, हमें इसका मान ज्ञात करना है वितरण प्रगुण के माध्यम से। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अगर सीधे सीधे इसकी गुणा इसमें कर देंगे वो भी उत्तर आ जाएगा, पर हमें उससे नहीं करना, हमें करना है वितरण प्रगुण से। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों में से ऐसी संख्या को तोड़ेंगे दो संख्याओं में जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा जीरो हमें प्राप्त हो जाएं। तो अगर हम एक हज़ार आठ को, अगर हम एक हज़ार आठ को एक हज़ार प्लस आठ लिख दें तो हमें यहाँ तीन जीरोज़ मिल जाएंगी। ठीक है, तो एक हज़ार आठ को हमने दो भागों में तोड़ दिया। अब इस वाले प्रगुण को इसमें लगा देंगे। ये हो गया हमारा ए, ये हो गया हमारा बी, ये हो गया हमारा सी। तो क्या करेंगे, एक बार तो इसकी इसमें गुणा करेंगे, हर लाइन में बराबर लगाना बहुत ज़रूरी होता है गणित में, प्लस एक बार इसकी इसमें, बीच में प्लस है तो प्लस लगा देंगे, माइनस है तो माइनस लगा देंगे। चार सौ सतासी गुणा आठ, ये हमारा योग का वितरण नियम है। गुणा पर मतलब योग का गुणन पर वितरण नियम है या योग का वितरण नियम भी कह देते हैं। ठीक, अब इससे देखिए कितना आसानी से सवाल हो जाएगा। देखिए सबसे पहले मैंने बताया था इसमें गुणा करने की जरूरत ही नहीं होती, इसमें तो केवल तीन जीरो लगा देंगे। आठ की इसमें गुणा कर देंगे तो सीधे सीधे गुणा करना सीखिए आप। आठ सत्ते छप्पन का छः हासिल इस पर लगेगा पाँच, आठ अट्ठे चौंसठ और पाँच उनहत्तर का नौ हासिल छः, आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस। ठीक, अब इसे आप जोड़ लीजिए, अलग जोड़ लीजिए, थोड़ा सा सवाल में जोड़ना पड़ेगा, इतना थोड़ा वो करना पड़ेगा इसमें अलग। छः का छः, नौ का नौ, आठ का आठ, ये आ गया चार नौ जीरो आठ नौ छः। ठीक, तो कितनी आसानी से हमने इन दोनों की गुणा करके मान निकाल दिया, जबकि हमने कौन सा नियम यूज किया है, योग का वितरण नियम। ठीक, समझ में आया वितरण नियम क्या होता है? किसी एक संख्या को दो भागों में तोड़ देते हैं और फिर बाहर वाली जो संख्या है उसकी दोनों में गुणा कर देते हैं। इसी तरह से अंतर का भी होता है। अब आपको दिमाग लगाना है कि हमें योग का लगाना है या अंतर का लगाना है। अगला सवाल है छः सात पाँच चार गुणा चौरानवे, इसको हमें वितरण नियम की सहायता से हल करना है। तो इसमें भी किसी एक संख्या को तोड़ेंगे जिसमें हमें जीरोस प्राप्त हो जाए। तो हम दिमाग लगाएंगे, जब अपना दिमाग लगाना पड़ेगा गणित में, बिना दिमाग लगाए गणित कभी सॉल्व नहीं होता है। थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है और थोड़ा सवाल को देख के पता लगता है। तो सवाल को देख के हमें पता लग रहा है और दिमाग लगाने से पता लग रहा है कि हम चौरानवे को तोड़ेंगे सौ माइनस छः में तो हमें दो जीरोज मिल जाएंगी, दो। तो अगर हम सिक्स सेवन फाइव फोर को ऐसे ही लिख दें और चौरानवे को लिख दें सौ माइनस छः, ठीक, हमें दो जीरोज प्राप्त हो गई। और वितरण नियम लगा दें दूसरे नंबर वाला, यानी कि माइनस वाला, यानी कि अंतर का वितरण नियम।
ये जो होता है, ये इस नियम से बन गया, ये ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। तो क्या करेंगे, इसकी इसमें गुणा करेंगे एक बार, तो माइनस एक बार सिक्स सेवन फाइव फोर की सिक्स में, सौ में गुणा करेंगे उसकी ज़रूरत ही नहीं है, केवल उसके आगे क्या लगा देंगे, दो जीरोस। छः में करेंगे गुणा तो कर लेंगे छः चौक चौबीस का चार हासिल का दो, छः पंजे तीस और दो बत्तीस हासिल का तीन, छः सत्ते बयालीस और तीन पैंतालीस हासिल का चार, छः छः छत्तीस और चार चालीस। अब इसे माइनस कर देंगे यहाँ पर, ये हासिल का घटाना है, आपको आता होगा। हासिल लिया जाएगा यहाँ से दस में से चार गए छः, नौ में से दो गए सात, तेरह में से पाँच गए आठ, यहाँ चार बचे, यहाँ तीन बचे, यहाँ छः बचे, छः तीन चार आठ सात छः। ठीक, तो मैंने एक योग का वितरण नियम बताया है, एक अंतर का वितरण नियम का सवाल बताया है, kramvinimay पर सवाल बता दिए हैं। तो ये वितरण नियमों पर कुछ सवाल थे। अब आगे कुछ सिंपल से सवाल हैं एक एक लाइन के, केवल इनमें नियमों का यूज करना है। चार सौ अड़सठ गुणा जीरो, मैंने जो प्रगुणों वाली वीडियो बनाई थी उसमें मैंने बताया कि जीरो की किसी भी संख्या में गुणा करते हैं तो उत्तर हमेशा जीरो आता है। इसे हम शून्य का गुणन प्रगुण कहते हैं। ये शून्य का गुणन प्रगुण है कि शून्य किसी भी संख्या में गुणा हो जाए वो जीरो बना देता है, अपनी तरह ही बना देता है हर किसी को। ठीक, अब हमें दूसरा ये खाली स्थान है, सातवां सवाल, खाली स्थान भरना है, प्रगुण का नाम बताना है। आठ नौ सात छः गुणा पाँच चार तीन दो बराबर पाँच चार तीन दो गुणा, तो जब बराबर लग रहा है बीच में तो बराबर के इस तरफ और उस तरफ की संख्याएं इक्वल होनी चाहिए। तो इस तरफ आठ नौ सात छः है, इस तरफ नहीं है, पाँच चार तीन दो इधर भी है इधर भी है, तो इस संख्या को यहाँ मिसिंग है तो इस संख्या को हम यहाँ लिख देंगे। अब इन दोनों तरफ में क्या देख रहे हैं हम कि दोनों तरफ संख्याओं के क्रम बदल रहे हैं। इस, इस एक तरफ ये पहले नंबर पर और इस तरफ ये दूसरे पर है। तो जब क्रम बदलता है गुणाओं में तो उसके उत्तर पर कोई फर्क नहीं आता, इसलिए बराबर लग रहा है। लेकिन उस प्रगुण को क्या कहते हैं, उस प्रगुण को कहते हैं kramvinimay गुणा का, गुणा का लिखना जरूरी है क्योंकि जोड़ का भी होता है, गुणा का kramvinimay प्रगुण। ठीक, आगे आठ नौ सात तीन गुणा एक, एक की किसी भी संख्या में गुणा कर देते हैं तो वही संख्या लौट के आ जाती है। इसे कहते हैं हम, इस रूल को गुणन का तत्समक अवयव। ठीक, जीरो की किसी भी संख्या में गुणा करते तो वो जीरो आ जाता है, एक की करते तो वही संख्या आती है। अगला है दो आठ आठ नौ प्लस जीरो, जब जीरो किसी भी संख्या में जोड़ते हैं तो वही संख्या लौट के आती है जो संख्या में हम जोड़ रहे हैं। इसे कहते हैं हम योग का तत्समक अवयव। ठीक है, ये प्रगुण है सारे, ये गुणन का तत्समक अवयव, शून्य का गुणन प्रगुण, योग का तत्समक अवयव, ये सारे प्रगुण, ये सब प्रगुण वाले जो वीडियोस में मैंने सब बता रखा है आपको। केवल फिर भी एक बार रिवीजन के तौर पे मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे दोबारा बताता हूँ। जीरो किसी में गुणा करते जीरो हो जाता है, एक की करते हैं तो वही संख्या आती है, जीरो किसी में जोड़ते हैं तो वही संख्या आती है। आगे फिर एक खाली स्थान है, तीन चार पाँच प्लस सात आठ नौ बराबर खाली स्थान प्लस तीन चार पाँच। तो ये इसी वाले सवाल की तरह है। देखिए दोनों तरफ बराबर का निशान है बीच में जब, तो इस तरफ और इस तरफ की संख्या इक्वल होनी चाहिए। तो तीन चार पाँच तीन चार पाँच तो यहाँ पर है, सात आठ नौ इधर है, इधर सात आठ नौ नहीं है तो यहाँ पर आ जाएगा सात आठ नौ। और दोनों तरफ क्रम बदल रहा है तो ये हमारा है, और जोड़ का निशान लगा, ध्यान देना यहाँ गुणा का निशान है, यहाँ पे जोड़ का, तो ये हमारा है योग का kramvinimay प्रगुण। ये योग का क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे प्लस लग रहा है। ये गुणा का क्यों लिखा है, क्योंकि यहाँ पे गुणा का निशान लगा है। तो अगर जोड़ का निशान लगा होता है क्रम बदलने पर लिख रहा है तो योग का kramvinimay niyam है, गुणा के निशान में गुणा का kramvinimay niyam है। अगला सवाल है, ग्यारहवां सवाल है हमारा, दो तीन चार प्लस चार पाँच छः ब्रैकेट क्लोज प्लस सात आठ नौ इज इक्वल टू खाली स्थान प्लस चार पाँच छः प्लस सात आठ नौ। तो ये हम देख रहे हैं कि बीच में बराबर का निशान लग रहा है, तो बराबर के इस तरफ और इस तरफ संख्याएं हमारी इक्वल होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे दो तीन चार है, इधर नहीं है, चार पाँच छः है, इधर है, सात आठ नौ है, इधर है। और इस तरफ और इस तरफ एक चीज़ और क्या गौर कर रहे हैं आपके ब्रैकेट्स चेंज हो गए हैं। यहाँ पर ये दो तीन चार और चार पाँच छः ब्रैकेट में थे, इधर चार पाँच छः और सात आठ नौ ब्रैकेट्स में। तो सबसे पहले तो खाली स्थान भरेंगे, तो खाली स्थान में तो दो तीन चार मिसेंगे तो वो आ जाएगा। और मैंने प्रगुण जो इसमें लगाया वो ये है, जब ब्रैकेट्स चेंज हो जाते हैं संख्याओं के तो उसमें जो प्रगुण लगता है वो होता है योग का, अगर योग है प्लस है तो योग का और गुणा है तो गुणा का, साहचर्य प्रगुण। ठीक, अगर ब्रैकेट्स चेंज हो रहे हैं तो योग का साहचर्य प्रगुण। और गुणा का साहचर्य प्रगुण क्या होता है वो अलग आपको बता देता हूँ। जैसे ए गुणा बी गुणा सी है तो ब्रैकेट एक बार बी प्लस सी पर है, इस बार ए प्लस बी पर लगा देंगे, उत्तर वही आता है। इसे गुणा का साहचर्य प्रगुण कहते हैं, मैंने अलग से बता दिया है। फिलहाल ये जोड़ लग रहा है तो योग का साहचर्य प्रगुण है। अगला सवाल, सवाल नंबर बारह। बारहवां सवाल क्या कह रहा है, तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में, क्रमागत का मतलब क्या होता है कि लगातार, ठीक, तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और तीसरी का योगफल हमारा 28 है, संख्याएं ज्ञात कीजिए।
तो तीन क्रमागत संख्याओं में पहली और तीसरी का जोड़ हमारा क्या है, अट्ठाईस है। यानी कि तीन संख्याएं अगर हमारी हैं एक दो तीन, तो इन दोनों का जोड़ हमारा क्या है, अट्ठाईस है। तो अगर हम इसका आधा करेंगे तो वो हमारी बीच वाली संख्या निकल के आ जाएगी। तो पहले हम क्या करेंगे, योगफल का आधा कर देंगे। योगफल का आधा कितना हो जाएगा, अट्ठाईस बटे दो, यानी कितना आ गया, चौदह। ठीक, तो चौदह तो हमारी आ गई बीच वाली संख्या। अब चूंकि ये क्रमागत संख्याएं हैं हमारी, तो चौदह से पहले क्या आता है, तेरह, और चौदह के बाद क्या आता है, पंद्रह। तो हमारी तेरह चौदह पंद्रह वो तीन क्रमागत संख्याएं हैं जिनमें पहली और तीसरी को जोड़ के देख लीजिए आप, अट्ठाईस आ रहा है। ठीक है, किताब में सवाल है इसलिए बता दिया, कोई खास इंपॉर्टेंट है नहीं। अगला सवाल है, यदि तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में मध्य की संख्या उनतालीस है, इसमें भी तीन संख्याएं हैं क्रमागत, और मध्य की संख्या इस बार दे दी हमें उनतालीस, मध्य मतलब बीच, क्रमागत का मतलब होता है लगातार, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ लिख के। तो तीनों संख्या ज्ञात करनी है, तो और आसान सवाल है, इससे एक पीछे वाली संख्या यहाँ लिख दीजिए, इसके एक बाद वाली संख्या यहाँ लिख दीजिए, तो वो तीन संख्याएं अड़तीस उनतालीस और चालीस है। लास्ट सवाल है आज का, प्राकृतिक संख्या के समूह में, प्राकृतिक संख्या आपको पता है कौन सी होती है, वन टू थ्री फोर, ये होती है प्राकृतिक संख्याएं। प्राकृतिक संख्या के समूह में किस संख्या को शामिल करने से पूर्ण संख्या का समूह बन जाता है? तो आपको खुद दिमाग लगाना, मैं दोनों समूह लिख देता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले प्राकृतिक संख्याओं का समूह लिखूंगा तो होगा one two three dot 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 dot, और इसके नीचे मैं अगर पूर्ण संख्या का समूह लिख दूंगा तो वो होता है जीरो वन टू थ्री। तो प्राकृतिक संख्या तो सेम टू सेम सारी चल रही है, कौन सी संख्या शामिल हुई है हमारी, जीरो। तो जीरो अगर प्राकृतिक संख्याओं में हम शामिल कर दें तो वो क्या बन जाती हैं फिर, पूर्ण संख्याएं। तो इसका उत्तर होगा जीरो को शामिल, जीरो सबसे छोटी पूर्ण संख्या भी होती है, जीरो को शामिल करने पर। समझ में आया आपको? प्राकृतिक संख्याओं में अगर जीरो मिला दें तो वो पूर्ण संख्याएं बन जाती हैं, और जीरो के इधर अगर नेगेटिव मिला दें तो सारे मिला के क्या बन जाते हैं, पूर्णांक। ठीक, तो ये क्रम होता है प्राकृतिक, पूर्ण, फिर पूर्णांक, फिर परिमेय संख्या आदि। तो ये पूर्ण संख्या चैप्टर की वीडियो है, एक इसकी वीडियो पहले भी पड़ी हुई है हमारे पूर्ण संख्या वाले प्लेलिस्ट में। ये चैप्टर अब ख़त्म हो गया, अब अगला चैप्टर चलेगा, तब तक धन्यवाद।